ओम शान्ति हम अव्यक्त मुर्ली प्रिवाइस करें हैं आज की अव्यक्त मुर्ली है 85 कलम ने क्या सिमें की तो आब नहीं तो कभी नहीं ये मुर्ली बाबा ने चलाए थी 21 जनुवरी 1971 आज बाप दादा हर एक बच्चे के मस्तक में क्या देखते हैं बाप जब बच्चों को देखते हैं तो ये शुब भावना होती है कि हर एक बच्चा उच्च ते उच्च भाग्य बनाए बाबा की जो देखना है बाबा तो कि ब्रह्मा बाबा के तन से हम आत्माओं को देख रहे हैं तो उनकी शुब भावना क्या होती है कि हर एक बच्चा उच्च ते उच्च भाग्य बनाए वर्तमान समें वर्दाता के रूप में वर्दान देने के लिए आए हुए होते भी हर एक आत्मा यथा योग यथा शक्ति वर्दाता से वर्दान प्राप्त करती है हर एक आत्मा कितना लेती है यथा योग्य यथा शक्ति इस समय को विशेश वर्दान है सार्व आत्माओं को वर्दान प्राप्त करने का कि सभी आत्माएं पर्मात्मा से वर्दान प्राप्त करें अब नहीं तो अब नहीं तो कभी आज इन आत्माओं राजेपाल और उनकी युगर को भी वर्दान प्राप्त करने का शुब दिवस कहेंगे उनकी युगर राजेपाल जो होगा बाबा से मिलन पनाने आया होगा उस समय के ये वाके हैं राजेपाल तथा उनकी युगर को भी वर्दान प्राप्त करने का शुब दिवस कहेंगे सारे कल्प के अंदर ये अलोकिक मिलन बहुत थोड़े से पदमा पदम भाग्य शाली आत्माओं का ही होता है संपर्क के बाद संबंध में आना है पहले संपर्क बनेगा फिर संबंध में आना है चोंकि संबंध से ही स्रेष्ट प्राप्ती होती है मिले और चलेगे क्या मिलेगा संबंध बनाएंगे तो मिलेगा दो शब्द सदैव याद रखना एक स्वैम को और दूसरा समय को याद रखना एक स्वैम को याद रखना दूसरा समय को याद रखना अगर स्वैम को और दूसरा समय को सदैव याद रखते रहेंगे तो इस जीवन में अनेक जन्मों के लिए स्रेष्ट प्रालब्द पास सकते हैं स्रेष्ट प्रालब्द पास सकते हैं समी को याद करना और स्वैम को याद करना समी को तो याद करना चलो, मैं आत्मdade समी को याद क्या करें कुछ से पर शाम का टायम है संगाम युगा पूर्श उत्तम संगाम युग चलता राजे पाल तथा उनकी युगल से मुलाका अपने असली घर में आये हो ऐसे मैसूस करते हो अपने घर में कितना जल्दी आना होता है मालूम है जैसे ड्यूटी से आफ होने के बाद अपना घर याद आता है इस रीती से अपने इस शरीर निर्वा की ड्यूटी से आफ होने के बाद घर याद आना चाहिए संबंद को बढ़ाना है एक संबंद को بढ़ाने से अर्थात इस संबंद की अवश्यक्ता समझने से अनेक परकार की अवश्यक्ताइं पूर्ण हो जाती हैं सबी अवश्यक्ताएं पूरण करने के लिए एक अवश्यक्ता समझने की है जैसे शरीर निर्वाग के लिए अनेक साधन जरूरत है हमें शरीर का निर्वाग करना है तो उसके लिए क्या चाहिए अनेक साधनों की जरूरत होती है वैसे आत्मिक उनत्ती के लिए एक साधन के अवश्यक है हो क्या है एक साधन के लिए अवश्यक है इसलिए सदैव अपने को अकाल मुरत समझते चलेंगे तो अकाल मुरत में से भी अकाल से सर्व समस्याओं से बच सके कितना भी बड़ा दुख आएगा कितना भी बड़ा कस्ट आएगा उससे आप बहुत सहज रिती से बच सकेंगे मांसिक चिंताएं मांसिक प्रिस्तितियों को हटाने का एक ही साधन याद रखना है वो क्या है सिर्फ अपने इस पुराने शरीर के भान को मिटाना मैं आत्मा हूं मैं आत्मा हूं बस इतना समझ नहीं इस दे अभिमान को मिटाने से सारी परिस्तितिया में दुआएं कि सारी मुसीब्ते किसे हैं बहे से हट खतम करो दे को अपना हटाओ और बस सारी मुसीब्ते खताओ इसलिए आत्मा हुत्या करते हैं कि ना मुझे ये दिखेंगे ना मेरे को कुछ नहीं करो चलो चुटी करो शरीर को मैं ऐसी मुसीबत में जी नहीं सकता अब कुछ पूछने का राही नहीं सब संबंद में आते रहना सभी से मिलने के लिए फिर आएंगे अब सभी से छुटी अच्छा विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रमा कुमारी इश्वरिय विश्व विद्याले के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर करें और यदी कोई प्रेशन हो तो 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करें 9650692270 पर केवल वर्चेप करें थोरनें ओम शान्ती